नमस्कार दोस्तों स्वागरे अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग नोट ट्री नियो एप पर्मिशन एरर प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको यह प्रॉब्लम आ रहा था लिए क्योंकि दोस्तों कहीं बर क्या उते हैं हमारे जो एप उसके पर्मिशन पर मा जाते और वी पर्मिशन हा जाते और पर में मेरी बन कर दे एपकर नो як पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप आप पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहला चीज उस एप को अपडेट करना है ठीक है ओके तो जास फॉर एक्जंपल यहां पर कोई आप्लिकेशन हम ले लेते हैं मान लेजिए आपके स्नैप चैट परमिशन पर एरर आ रहा है तो आपको वह एप सर्च करना है एंडेंट उस एप को यहां पर अपडेट पर क्लिक करके अपडेट कर देना है जैसे आप उस एप को अपडेट करोगे वेट कीजिए अपडेट कॉम्पलीट होने के बाद सेटिंग पर जाएए स्क्रॉल डाउन कीजिए एप के अंदर पर जाएए दुबारा से स्क्रॉल डाउन अडिक करने और डेटा को यहाँ पर क्लिıyर कर दिना अड़ करदें जैसे डेटा क्लियर होगात की परमिशन सारे परमिशन ऐलाव कर दें सारे परमिशन एलाव करने के बाद दोस्तों आप जो है अपने डिवाइस को restart करे permission को allow कीजिए चेक कीजिए solve हो जागा problem ठीक है इस तरह के से दोस्तों आप अपने problem को fix कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आईए मैं आपको बता रहे तो permission allow के से करना है तो यहाँ पर दोस्तों आईए हम जाते दुबारा से Snapchat पर तो clear data करने के बाद दोस्तों permission के option यहाँ पर मिल जाएगा तो call locks पर जाना है allow करना है camera option पर जाना है allow करना है ठीक है इस तरह किसे एक एक करके आपको सारे permissions allow कर देना है बस इतना ही करना है और आपके इश्यू completely fix हो जाएगा बाई एंच अगर आपको दुबारा से problem आते तो यह को रिइंस्टोल कर लिजगा अन इंस्टोल करके रिइंस्टोल करें सारे साथ मोभाइल सोब्सेट को यहाँ पर अपडेट करें ठीक है मोभाइल सोफिर आपका अपडेट होना चाहिए तो दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा तो इस तरह किसे आप अपने प्राब्लम कर सुल्ब कर सकते हैं उम्हीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा तेंक्स वाचिंग